इस video में मैं आपको बताऊंगा फ्रेंड्स कि आप WhatsApp के keyboard में अपना photo kaise set कर सकते हैं, यानी कि WhatsApp keyboard में आप अपने photo को थीम में कैसे लगा सकते हैं। तो ये जानने के लिए आप इस video को शुरू से लास्ट तक देखिएगा और अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाले नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल के ऑप्शन पर जरूर क्लिक कर दीजिएगा। चलिए video को स्टार्ट करते हैं। सो इसके लिए आपको चले जाना है WhatsApp में। उसके बाद देखिए हम यहाँ से अपने एक friend के चैट को ओपन करते हैं। चैट को ओपन करने के बाद हम यहाँ मैसेज टाइप करने के लिए यहाँ पर क्लिक करते हैं। तो आप देख सकते हैं अभी जो है मेरा keyboard बिल्कुल सादा सादा है, इसमें कोई भी हमारा photo सेट नहीं है। तो फ्रेंड्स आपको क्या करना है कि photo को set करने के लिए आपको अपने keyboard में आपको यहाँ ये थ्री डॉट के लाइन का आइकन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ थीम का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर आपके सामने कई थीम आ जाएंगे, तो आप चाहे तो इन सब थीम को भी अपने keyboard में set कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स क्योंकि आपको अपने कोई photo को ऐड करना है तो उसके लिए आपको यहाँ प्लस पर क्लिक कर देना है। प्लस पर क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर आपका गैलरी ओपन हो जाएगा। तो अब आप अपने गैलरी से उस photo को सिलेक्ट कर लीजिए जिस photo को आपको अपने keyboard में लगाना है। मैं फ्रेंड्स यहाँ से अपने इस photo को सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद आप इसे चाहे तो जूम करके छोटा कर सकते हैं या आप चाहे तो इसे बड़ा कर सकते हैं। मैं फ्रेंड्स इसको इतना रखता हूँ। तो इस तरीके से एडजस्ट कर देने के बाद आपको यहाँ नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक कर देने के बाद आप चाहे तो यहाँ से इसके ब्राइटनेस को एडजस्ट कर सकते हैं। तो आपको जो है इसे फुल ही रखना है। फुल रखने के बाद आपको यहाँ डन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ अप्लाई पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके WhatsApp keyboard में आपका photo ऐड हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं हमारे WhatsApp keyboard में यहाँ पर हमारा photo ऐड हो चुका है। तो इस तरीके से आप अपने WhatsApp keyboard में अपना photo लगा सकते हैं, यानी कि ऐड कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं ये video आपको पसंद आया होगा। अगर video पसंद आया है इस video को लाइक करिए और अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।